Srimad Bhagavatam स्कंद तीन अध्याय चार, विदुर का मैत्रेय ऋषि से मिलना, श्लोक क्रमांक नौ। तस्मिन् महाभागवतो द्वैपायन सुहृत् सखा लोकान अनुचरन् सिद्ध आसदाद यदृच्छया। At that time, after traveling in many parts of the world, Maitreya, a great devotee of the Lord and a friend and well-wisher of the great sage Krishna Dvaipayana Vyas, reached that spot out of his own perfect accord. Purport. Maitreya was one of the disciples of Mahara- Maharshi Parashar, the father of Vyasdev. Thus, Vyasdev and Maitreya were friends and mutual well-wishers. By some fortunate accident, Maitreya reached the place where Lord Krishna was resting. To meet the Lord is not an ordinary incident. Maitreya was a great sage and a learned scholar, philosopher, but not a pure devotee of the Lord, and therefore his meeting with the Lord at the time at that time may have been due to Agyat Sukriti or some unknown devotional service. Pure devotees always engage in pure devotional activities, and therefore their meeting with the Lord is natural. But when those who are not up to the standard, up to that standard meet the Lord, it is due to unforeseen, unforeseen, unforeseen fortunate of accident, uh, unforeseen fortune of accidental devotional service. Hare Krishna. Uh, मैं भक्तों से क्षमा मांगूंगा कि क्योंकि ये जो श्लोक है वो आठ श्लोक आठ श्लोक नंबर आठ इस अध्याय का हम पिछली बार ले चुके थे, तो आज हम श्लोक क्रमांक नौ देंगे। जो भी कि Facebook में हमने जो मैसेज दिया था वो श्लोक क्रमांक आठ का था। तो यह जो यहाँ इस अध्याय में जो परिदृश्य है, जहाँ पर कि मैत्रेय ऋषि भगवान से मिल रहे हैं और इसमें कह रहे हैं तस्मिन महाभागवतो द्वैपायन सुहित सया सुहित सखा।
लोकान अनुचरन सिद्ध आससाद यदृक्षया। तो यहाँ मैत्रेय ऋषि जो हैं वो भगवान से आ, मिल रहे हैं और यहाँ पर सुखदेव गोस्वामी वर्णन कर रहे हैं कि यहाँ व्यासदेव, विदुर और मैत्रेय ऋषि तीन लोगों का यहाँ पर चर्चा हो रहा है। तो यहाँ बता रहे हैं कि जो व्यासदेव हैं वो पराशर ऋषि के पुत्र हैं और पराशर ऋषि के ही जो शिष्य हैं वो मैत्रेय ऋषि हैं। तो यहाँ कृष्ण द्वैपायन व्यास जो व्यासदेव हैं उनको महाभागवत कहा गया है और मैत्रेय ऋषि को भगवान से मिलना यह अज्ञात सुकृति के द्वारा कहा गया है। तो यहाँ वस्तुतः दो चीज़ों का वर्णन किया गया है कि यहाँ बताया जा रहा है, श्रील प्रभुपाद तात्पर्य में बताते हैं कि जो महाभागवत डिवोटी होते हैं, जो महाभागवत भक्त होते हैं, जो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं, वो भगवान की इच्छा से उनका जीवन चलता है और वो, वो अपने जीवन को भगवान के मार्गदर्शन में, भगवान की प्रसन्नता के लिए अपने जीवन को अर्पित कर देते हैं। इसलिए उनके जीवन में जो भी घटनाएं होती हैं, जो भी परिस्थितियां उत्पन्न होती हैं, वो भगवान की इच्छा से होता है, क्योंकि वो भगवान को पूर्णतः समर्पित होते हैं। लेकिन वो भक्त जो अभी शुद्ध भक्ति के, विशुद्ध भक्ति के स्तर पर नहीं है, उनका भगवान से मिलना, उनका भक्त से मिलना, यह जो है उनके अज्ञात सुकृति के कारण होता है। और इसमें श्रील प्रभुपाद इसको आ, कह रहे हैं कि अननोन डिवोशनल एक्टिविटीज, जब हम इस प्रकार का कोई कार्य करते हैं जो हमें सुकृति प्रदान करता है, सुकृति का अर्थ है कार्य, सु का अर्थ है भगवान को प्रिय, तो वैसा कृति जो कृष्ण को प्रिय है, ऐसी कृति जब हम कोई कार्य करते हैं तो इसे, इससे, इसके फल से हमें भक्ति प्राप्त होती है। तो यहाँ मैत्रेय ऋषि का भी यहाँ वर्णन आ रहा है कि मैत्रेय ऋषि का भगवान से मिलना यह उनकी सुकृति के कारण हुआ, क्योंकि मैत्रेय ऋषि जब भगवान से मिले उस अवस-, समय वो भगवान की शुद्ध भक्ति के स्तर पर स्थापित नहीं थे। आगे इस अध्याय में और वर्णन आएगा कि जब भगवान विदुर और मैत्रेय ऋषि से मिलते हैं एक साथ, तो उस समय भगवान जो है विदुर से संवाद करते हैं और मैत्रेय ऋषि उसको नम्रतापूर्वक श्रवण करते हैं। तो वहां भी ये बताया गया है कि चूंकि विद-, उद्धव जो हैं, उद्धव भगवान के शुद्ध भक्त हैं और इस प्रकार जब उद्धव और मैत्रेय ऋषि से मिल रहे हैं तो जो भगवान का शुद्ध भक्त है वो krishna को ज़्यादा प्रिय है। भगवान को शुद्ध भक्ति ही आकर्षित करती है। और यहाँ जब उद्धव भगवान के शुद्ध भक्त हैं और मैत्रेय ऋषि दोनों जब मिलते हैं, मैत्रेय ऋषि वो, वो भी महान भक्त हैं लेकिन शुद्ध भक्ति के स्तर पर स्थापित नहीं है, इसलिए भगवान उद्धव की तरफ देखकर उनसे बातें करते हैं और मैत्रेय ऋषि नम्रतापूर्वक उस संवाद को श्रवण करते हैं। तो यह जो यहाँ अज्ञात सुकृति का वर्णन किया गया है कि हम किसी ऐसे कार्य को करते हैं <clears throat> जिससे हमें डिवोशनल क्रेडिट मिलता है, जिससे जो भक्तिमय कार्य होता है और जिससे हम भगवान को प्रसन्नता प्राप्त होती है। जैसे हम किसी भक्त की सेवा करते हैं, भक्तों को अपने घर में बुलाते हैं, प्रसाद खिलाते हैं, अपने घर में सत्संग कार्यक्रम करते हैं, या फिर हम किसी श्रील प्रभुपाद जी के पुस्तकों को हम खरीदते हैं, उसको लेते हैं, या हम जैसे पुस्तक वितरण करते हैं तो कुछ लोग जो हैं उस पुस्तकों को अप्रिशिएट करते हैं, उसका, उसको समझते हैं और उसको ग्रहण, ग्रहण करते हैं और कृतज्ञता अर्पण करते हैं, उसको, उसको पढ़ते हैं। तो यह जो है अज्ञात सुकृति है। तो भगवान भी भगवत गीता में कहते हैं कि जो लोग, लोगों को संसार में कष्ट होता है या धन पाने की इच्छा होती है, जिनको सुकृति होती है वो सुकृति के फलस्वरूप वो krishna के पास आते हैं। जैसे भगवान कहते हैं भगवत गीता में, चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृतिनो अर्जुना आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। तो भगवान कह रहे हैं कि जो व्यक्ति सुकृति है, जिनको वो सुकृतिवान जो लोग हैं वही krishna के पास आते हैं। अब जैसे यहाँ भगवान कह रहे हैं कि चार प्रकार के सुकृति जो लोग हैं वो मेरे पास आते हैं। तो आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी, आर्त का अर्थ है जो व्यक्ति कष्ट में है, दुख में है, और अर-, आर्तो जिज्ञासु जो इंक्विजिटिव है, जो जिसको भगवान के विषय में जानने की अभिलाषा है, और अर्थार्थी जिसको धन पाने की इच्छा है, और ज्ञानी जो भगवान को पूर्ण रूपेण जानने का प्रयास कर रहा है, जो भगवान को वस्तुतः जानने का प्रयास कर रहा है, जानना चाहता है, जिसकी इच्छा है भगवान को वस्तुतः जानना और उस पथ में वो प्रयासरत है, उसे ज्ञानी कहा गया है। तो ऐसा है कि संसार में ये चार प्रकार के लोग जो हैं, वैसे भी लोग हैं जिनको सुकृति नहीं है, वो भगवान के पास नहीं आते। ऐसा नहीं है कि जो व्यक्ति आर्त, जो व्यक्ति कष्ट में है, वो सभी कष्ट में जो व्यक्ति हैं वो भगवान के पास आते हैं। कई बार ऐसा होता है कि कष्ट में व्यक्ति होता है तो भगवान के विरुद्ध भी होता है, वो कहता है भगवान कहाँ है, अगर भगवान होते तो मुझे इतना कष्ट नहीं होता। और उसी प्रकार जो लोग हैं जो सुकृतिवान नहीं हैं, उनको यदि अर्थ पाने की इच्छा होती है तो वो भगवान कहते हैं कि कांक्षितः कर्मणाम सिद्धि यजंत यह देवता क्षिप्रम ही मानुषे लोके सिद्धिर्भवति कर्मजा। कि भौतिक इच्छाओं से प्रेरित होकर वो अन्य देवी देवताओं के पास जाते हैं, वो krishna के पास नहीं जाते, krishna के पास नहीं आते, क्योंकि उनके पास सुकृति नहीं है। जो व्यक्ति सुकृतिवान होता है वही krishna के पास जाता है। और इसमें भगवान कहते हैं कि इन चार प्रकार के जो सुकृति हैं, इनमें से जो ज्ञानी है वो सर्वश्रेष्ठ है। तेषां ज्ञानी नित्ययुक्त एक भक्तिर्विशिष्यते प्रियो हि ज्ञानी न्योतर्थम अहम स च मम प्रिय। तो भगवान कह रहे हैं कि जो ज्ञानी है वो मुझे बहुत प्रिय है, क्योंकि <clears throat> एक भक्ति विशिष्यते, वो भक्ति में लगा हुआ है, भगवान को वस्तुतः जानने का प्रयास कर रहा है, भगवान को शरणागति का प्रयास कर रहा है, इसलिए कह रहे हैं प्रियो ही ज्ञानी नोतर्थम। जो ज्ञानी व्यक्ति हैं उनके लिए krishna आ, उनके प्रेम का आ, विषय है, वो krishna को प्रेम करने का प्रयास कर रहे हैं। और भगवान कहते हैं कि अहम सच मम प्रिय, वो मुझे प्रिय है, मैं भी उनको प्रिय हूँ। जो ज्ञानी है, जो भगवान को वस्तुतः जानकर समझकर उनको पूर्ण रूपेण शरणागत होने का प्रयास कर रहे हैं। तो यहाँ मैत्रेय ऋषि की स्थिति को भी इस प्रकार से बताया गया है कि मैत्रेय ऋषि जो भी कि भगवान के शुद्ध भक्त नहीं है, लेकिन उनको अज्ञात सुकृति है और वो जो है एक महान विद्वान भक्त हैं, इसलिए उनके जो डिवोशनल क्रेडिट्स, जो उनकी भक्ति में सुकृति है, उसके प्रभाव से उद्धव के साथ उनको भगवान की का दर्शन होता है। और इस प्रकार जो जिस प्रकार ज्ञानी जो है भगवान को वस्तुतः जानने का प्रयास कर रहे हैं, तो मैत्रेय ऋषि भी विदुर के उद्धव के साथ जब भगवान का सब संवाद होता है तो उसको श्रवण करके भगवान को वस्तुतः जान पाते हैं। और आगे जब <clears throat> Vidur Uddhav से मिलते हैं तो मैत्रेय ऋषि चूंकि वयोवृद्ध हैं, इसलिए उद्धव जो भी कि भगवान के शुद्ध भक्त हैं, वो एक मर्यादा को रखते हुए कहते हैं कि आप मुझसे शिक्षा ना ग्रहण करके आप मैत्रेय ऋषि से शिक्षा ग्रहण करो, विदुर को कहते हैं, क्योंकि हमने अभी अभी हमारा मैत्रेय ऋषि और मेरा और भगवान का संवाद हुआ है। तो मैत्रेय ऋषि को वरिष्ठ जानकर उद्धव विदुर को उनके प्रश्नों के उत्तर के लिए मैत्रेय ऋषि के पास भेजते हैं। और यही इस अध्याय का विषय वस्तु है कि जिसमें कि विदुर जो है मैत्रेय ऋषि के पास जा रहे हैं। तो यहाँ दो प्रकार के भक्तों का वर्णन किया गया है कि एक जो है वो भगवान के शुद्ध भक्त हैं और एक जो है वो वैसे भक्त हैं जिनको अज्ञात सुकृति प्राप्त है और उस अज्ञात सुकृति के कारण उन्हें भक्ति मिला है और उस भक्ति के मार्ग में वो अग्रसित होने का प्रयास कर रहे हैं। तो जो शुद्ध भक्ति है उसका परिभाषा रूप गोस्वामी ने लिखा है भक्ति रसामृत सिंधु में, अन्याभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्मादिनावृतम अनुकूलेन कृष्णानुशीलनम भक्तिर उत्तमा।
तो जो उत्तम भक्ति है वह अन्याभिलाषिता शून्यम, वह भक्ति किसी भी भौतिक अभिलाषा से प्रेरित नहीं होती है। वह भक्ति में सिर्फ एकमात्र अभिलाषा होती है भगवान को प्रसन्न करना, और उसके अलावा और कोई भी अभिलाषा नहीं होती है। तो अन्याभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्मादि अनावृतम, और ज्ञान और कर्म से भी वो परे होता है। जैसे कि भगवद गीता में भगवान बताते हैं, उसका हम आगे चर्चा करेंगे कि किस प्रकार जो है अलग-अलग प्रकार के लोग होते हैं और अलग प्रकार के भक्त भी होते हैं। तो जैसे एक कोई होता है ज्ञान मिश्र भक्त होता है, कोई कर्म मिश्र भक्त होता है, लेकिन जो भगवान का शुद्ध भक्त है, जो भगवान के शुद्ध भक्ति है, वो ज्ञान और कर्म के मिश्रण से परे होता है। उसमें कोई ज्ञान और कर्म का मिश्रण नहीं होता है। उस भक्ति के स्तर पर भक्त को स्वयं को संतुष्ट करने का अभिलाषा नहीं होता है। वो निरंतर krishna को ही, krishna को ही हमेशा संतुष्ट करने की उसकी आकांक्षा होती है, अभिलाषा होती है। इसलिए उसे शुद्ध भक्ति कहा गया है। इसे, इस भक्ति को उत्तम भक्ति कहा गया है। और अनुकूलेन कृष्णानुशीलनम, अब वह भक्त जो है वो निरंतर krishna का स्मरण करता है और krishna का स्मरण करता है, krishna की सेवा में लगा रहता है। वह अनुकूल भावना से भगवान का स्मरण करता है और भगवान का सेवा करता है, प्रतिकूल भावना से नहीं। बहुत सारे जो राक्षसगण हैं वो भगवान को प्रतिकूल भावना से निरंतर स्मरण किए, जैसे कंस है, शिशुपाल है, रावण है। तो यह जो है उनकी भक्ति को जो चूंकि वो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को स्मरण कर रहे हैं, इसलिए वो स्मरण जो है भक्ति है, लेकिन उसे उत्तम भक्ति नहीं कहा जाएगा, क्योंकि वह जो है अनुकूलेन कृष्णानुशीलनम नहीं है, परंतु प्रतिकूलेन कृष्णानुशीलनम है। तो जब हम अनुकूल भावना से, जो हम कैसे जानेंगे कि कौन सी भावना अनुकूल है, तो अनुकूल जो krishna को प्रसन्न करने का जो मार्ग है, जो विधि है, वो हम आचार्यों से सीखते हैं। आचार्य अपने शिक्षा में हमें बताते हैं कि किस प्रकार से हम krishna को अनुकूल भावना से सेवा कर सकते हैं। जैसा कि पूर्ववर्ती आचार्यों ने, रूप गोस्वामी ने बताया कि जैसे हम मंदिर जाते हैं तो हमें किन किन विधि विधानों का पालन करना होता है, जब हम जप करते हैं तो हमें किन किन विधि विधानों का पालन करना होता है, और जब हम विग्रह की पूजा करते हैं तो हमें किन किन विधि विधानों का पालन करना होता है, जब हम भगवान के लिए भोग बनाते हैं तो किस प्रकार हमें विधि विधानों का पालन करना होता है। तो ये सारी जो है विधि विधान जो हैं वो हमारे लिए भक्ति के लिए अनुकूल हैं। और जब हम इस प्रकार से शिक्षा ग्रहण करके आचार्यों के द्वारा सीख कर, जैसे श्रील प्रभुपाद ने जब iskcon संस्था की स्थापना की तो उन्होंने एक एक चीज भक्तों को बताया, एक एक चीज बताया। हाँ, उन्होंने भक्तों को समझाया कि कैसे खाना है, कैसे स्नान करना है, कैसे शौच करना है, ये भी चीज़ों को सिखाया। एक और उस वहाँ से लेकर भक्ति के निचले स्तर से लेकर भक्तों को सिखाया कि कैसे हमें भगवान को आ, समर्पित होना है, कैसे भक्ति को जो भक्ति का मार्ग है, किस प्रकार हमें जप करना है, किस प्रकार हमें वस्त्र धारण करना है, किस प्रकार तिलक लगाना है, किस प्रकार भगवान के लिए भोग बनाना है, कैसे भगवान को भोग अर्पण करना है, किस प्रकार हरिनाम संकीर्तन करना है। तो ये शिक्षा जो है यह अनुकूल न कृष्णानुशीलनम है। जब हम इसको आचार्यों के माध्यम से उनकी शिक्षाओं को, को हम जब अंगीकार करते हैं तो यह जो है भगवान के प्रति समर्पण है। यह जो है <clears throat> इस प्रकार जब हम समर्पित होते हैं आचार्यों के शिक्षाओं को सीखकर उसको अपने जीवन में ग्रहण करके, तो यह जो है अनुकूल भक्ति है। और इस प्रकार धीरे धीरे हम कर्म मिश्र ज्ञान मिश्र भक्ति के स्तर से हम धीरे धीरे ऊपर उठते हैं। तो जो भगवत गीता में जैसा कि मेरी समझ है उसमें चार प्रकार के लोगों का, उसमें बहुत सारे लोगों का वर्णन किया गया है। जैसे उसमें जो दानव हैं, जो राक्षस हैं, जो भगवान के प्रति भगवान से द्वेष रखते हैं, उनका भी वर्णन किया गया है। लेकिन यदि हम साधारण लोगों को लेंगे, साधारण लोगों को और यदि हम भक्तों को लेंगे तो उसमें चार प्रकार के लोगों का वर्णन किया गया है कि एक प्रकार के जो लोग हैं वो सकाम कर्मी हैं। जैसे कि हमने अभी चर्चा किया था कि कांचतः कर्मणाम सिद्धि यजंति है देवता क्षिप्रम ही मानुषे लोके सिद्धिर्भवति कर्मजा। तो वो अपने कर्म को का भोग करना चाहते हैं। जैसे साधारणतः लोग होते हैं वो क्या करते हैं कि वो जो कार्य करते हैं वो स्वयं की प्रसन्नता के लिए करते हैं। वो जो है स्वयं की, की इच्छा को तृप्ति करने के लिए, स्वयं की इंद्रिय तृप्ति के लिए वो कार्य करते हैं। लेकिन उनको ऐसा ज्ञात होता है कि जब तक हम किसी के आश्रय नहीं लेंगे, क्योंकि हम आ, किसी अपनी इंद्रियों को तृप्त करने में वांछित फल को प्राप्त करने के लिए असमर्थ हैं, तो वो क्या करते हैं, वो सहारा लेते हैं देवी देवताओं का। वो सोचते हैं कि हम अपने प्रयास से नहीं कर सकेंगे, इसलिए हमें देवी देवताओं को प्रसन्न करना है और उनकी कृपा से हम उन फल को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो कांचतः कर्मनाम सिद्धि, अपने कर्मों को सफल करने के लिए, अपनी इंद्रिय तृप्ति की भावना को सफल करने के लिए और उसमें सिद्धि प्राप्त करने के लिए कांचतः कर्मनाम सिद्धि यजंत यह देवता, वो क्या करते हैं, देवी देवताओं का यजंत करते हैं, वो उनकी उपासना करते हैं, उनकी पूजा अर्चना करते हैं।
क्षिप्रम ही मानुषे लोके सिद्धिर्भवति कर्मजा। और इस प्रकार के जो लोग हैं उनको देवी देवताओं का इस प्रकार से उपासक बन के उनको त्वरित जो है उन फलों को वो प्राप्त करते हैं। तो इस प्रकार जो लोग हैं वो सकाम कर्मों को करते हैं, अपने वांछित फलों को प्राप्त करते हैं। और ऐसे लोग जो हैं वो कभी-कभी उनको इस संसार में भी इंद्रिय भोग करने की कामना होती है। और हम देखते हैं इस संसार में जो लोग हैं इंद्रिय भावना की कामना से प्रेरित होकर नाना प्रकार के यज्ञ अनुष्ठान आदि का आयोजन करते हैं। और कुछ जो सकाम कर्मी हैं वो सोचते हैं वो कि यहाँ से ज़्यादा सुख जो है वो स्वर्ग में है, तो वो क्या करते हैं कि यज्ञ अनुष्ठान आदियों का अनुपालन करते हैं जिससे कि वो आ, स्वर्ग का आनंद उठा सकें, क्योंकि उनको ज्ञात होता है कि इस संसार से जो ज़्यादा लंबा जीवन है, ज़्यादा आनंद है, वो स्वर्ग का है, इसलिए हमें स्वर्ग जाना चाहिए। और स्वर्ग के स्वर्ग को पाने की अभिलाषा से वो सकाम कर्मों में युक्त होते हैं और उस प्रकार से अपनी इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए वो नाना प्रकार के यज्ञ अनुष्ठान इत्यादि का आयोजन करते हैं। लेकिन इनसे जो इसके ऊपर इनसे जो श्रेष्ठ हैं वो जैसा कि भगवान यहाँ कह रहे हैं कि चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृतनो अर्जुना, ये ऐसे व्यक्ति हैं जो जानते हैं कि हम अपने जीवन को सिद्ध नहीं कर सकते हैं और हमें अपने जीवन को सिद्ध करने के लिए भगवान का शरण ग्रहण करना चाहिए। लेकिन तो इसलिए चूंकि भगवान को जानते हैं या भगवान को शरणागत होने का अभ्यास करते हैं, तो ऐसे भक्त जो हैं वो चूंकि वो भौतिक कल्मषों से शुद्ध नहीं होते हैं, उनका हृदय में काम इच्छाएं होती हैं और साथ ही साथ वो भगवान को भी प्रसन्न करना चाहते हैं, भक्ति के विधि विधानों का भी पालन करना चाहते हैं, तो ऐसे जो लोग हैं वो कर्म योग करते हैं। और भगवान इस प्रकार के कर्म योग को बढ़ावा दे रहे हैं। भगवान कह रहे हैं कि हाँ जो है आप जो है भगवान की प्रसन्नता के लिए कार्य को करो। तो क्योंकि जब हम भगवान की प्रसन्नता के लिए कार्य करते हैं, जो भी कि हमारे अंदर इंद्रिय तृप्ति की इच्छा है, फिर भी जब हम भगवान के सहारा लेते हैं, जैसे यदि किसी व्यक्ति को अच्छा खाने की इच्छा है, उसको अपने जिह्वा को संतुष्ट करने की इच्छा है, तो वो भक्त जानता है कि नहीं, हम स्वयं यदि अपने लिए पकाएंगे तो वो ठीक नहीं है, हमें पकाकर पहले भोग भगवान को अर्पण करना चाहिए। और वो व्यक्ति जो है भगवान को भोग अर्पण करता है और भगवान को भोग अर्पण करके उस प्रसाद को ग्रहण करता है। तो वह जो है <clears throat> उस भक्त के हृदय में वास्तव में इच्छा स्वयं की इंद्रियों को संतुष्ट करने के, स्वयं की जीवा को संतुष्ट करने के लिए है, लेकिन <coughs> वो जानता है कि यह उचित नहीं है भगवान को अर्पण किए बिना ग्रहण करना, इसलिए वो बनाकर भगवान को अर्पण करता है और उसके बाद उसे ग्रहण करता है। तो चूंकि वह जो पकवान बनाया गया वह चूंकि krishna के लिए बनाया गया, krishna को अर्पण हेतु बनाया गया, इसलिए वह यज्ञ है। और इस प्रकार के कार्य करने से धीरे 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 जो भक्त है वो शुद्ध होता है, क्योंकि उसके मन में यह विचार है कि इसे मुझे भगवान को अर्पण करना, भगवान को अर्पण करना है। तो जब वो इस प्रकार से कार्य करता है, धीरे धीरे krishna को अर्पण, अपने कार्यों को krishna को, अपने कार्यों के प्रतिफल को जब भगवान को अर्पण करता है, तो इस प्रकार धीरे धीरे वो भक्ति में प्रगति करता है। जैसे आ, कोई गृहस्थ भक्त हैं तो वो जीविका के लिए वो जीविका उपार्जन करते हैं और उसके बाद अपने जो आ, जो धन है जिसको वो कमाते हैं तो उस धन का एक भाग जो है वो krishna को अर्पण करते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि जब यदि मैं अपने धन को krishna को अर्पण करूंगा तो धन जो है वो वो शुद्ध होगा। और तो यह जो है यह शुद्ध, यह जो है कर्म योग है। तो हम अपने कार्यों के फल को, कर्म फल को भोगना चाहते हैं, लेकिन चूंकि krishna के ज्ञान के कारण हम krishna को उसे अर्पण करके उसे भोगते हैं, तो यह जो है यह कर्म योग है। और जब अर्जुन तीसरे अध्याय में जब अर्जुन कहता है कि भगवान, जब दूसरे अध्याय में भगवान सारे पूरा गीता का सार बताते हैं, तो उस समय अर्जुन जो है वो थोड़ा कंफ्यूज होता है और अर्जुन भगवान से पूछता है कि मुझे किस प्रकार का कर्म करना चाहिए, मुझे कर्म करने के लिए क्यों कह रहे हो। अर्जुन उवाच ज्यायसि चेत कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन तत्किं कर्मणि घोरे माम नियोजसि केशव। अर्जुन ने कहा, हे जनार्दन, हे केशव, यदि आप बुद्धि को सकाम कर्मों से श्रेष्ठ समझते हैं तो फिर आप मुझे इस घोर युद्ध में क्यों लगाना चाहते हैं। तो पहले भगवान ने कहा कि जो सकाम कर्म है उससे श्रेष्ठ है कि हम बुद्धि से भगवान को आ, समर्पण करने का प्रयास करें। तो भगवान अर्जुन कह रहा है, फिर आप जो हैं वो अर्जुन समझ रहा है कि युद्ध करना सकाम कर्म है, तो वो अर्जुन कह रहा है कि आप मुझे क्यों युद्ध में लगाना चाहते हो। तो वास्तव में जब अर्जुन यह समझता है, अपनी प्रसन्नता के लिए कार्य कर रहा है कि मैं जब यदि मारूंगा, युद्ध करूंगा, मैं अपने गुरुजनों को कैसे मारूंगा, अपने जो श्रेष्ठ मेरे कुल में हैं भीष्मदेव, उनको कैसे मारूंगा, तो उससे सुख और दुख जो होगा वो मुझे उस उसका सुख और दुख मुझे भोगना पड़ेगा। इस प्रकार समझकर अर्जुन जो है वो सका युद्ध को सकाम कर्म समझ रहा है, इसलिए भगवान से इस प्रश्नों को पूछ रहा है। और आगे कहता है अर्जुन, व्यामिश्रेणेव वाक्येन बुद्धिं मोह्यवसीव मे तदेकं वाद निश्चित्य येन श्रेयोऽहमाप्नुयान्।
आपके व्यामिश्रित अनेका उपदेशों से मेरी बुद्धि मोहित हो गई है, अतः कृपा करके निश्चय पूर्वक मुझे बताएं कि इनमें से मेरे लिए सर्वाधिक श्रेयस्कर क्या होगा। तो अर्जुन एक बद्ध जीव की भांति प्रश्न पूछ रहा है भगवान से, जो भी कि अर्जुन शुद्ध भक्त है, तो भगवान के ही योजना से अर्जुन मोहित हो गया है। और उसके बाद भगवान अर्जुन को बताने का प्रयास करते हैं और इस अध्याय में भगवान अर्जुन को बताते हैं, सॉरी प्रयास नहीं करते, भगवान बताते हैं। और इस अध्याय में जिसका शीर्षक है कर्म योग अध्याय तीन, इसमें भगवान बताते हैं कि जो हम कर जो हम कार्य करते हैं उसे यज्ञ के रूप में करना चाहिए, उसे हम भगवान की प्रसन्नता के लिए करना चाहिए। जब किसी भी कार्य को हम जब भगवान की प्रसन्नता के लिए करते हैं तो वह कार्य जो है वह कर्मयोग हो जाता है। और जब हम उस कार्य को केवल भगवान की प्रसन्नता के लिए करते हैं, स्वयं के इच्छा को परिपूर्ण करने के लिए नहीं करते हैं, तो वह का, वही का, वह कार्य जो है वह शुद्ध भक्ति में परिणित हो जाता है, वह शुद्ध भक्ति में परिवर्तित हो जाता है। तो ये जो जो कार्य है, कार्य वही रहता है, हमारी चेतना के अनुसार वह कार्य जो है या तो वो सकाम कर्म बनता है या कर्मयोग बनता है या वो शुद्ध भक्ति, वो वह शुद्ध भक्ति बनता है। तो भगवान कहते हैं आगे, लोक श्री भगवान वाच लोकेस्मिन् द्विविधा निष्ठा पुरा प्रोक्ता मया नघ ज्ञान योगेन सांख्यानाम कर्म योगेन योगिनाम। श्री भगवान ने कहा, हे निष्पाप अर्जुन, मैं पहले ही बता चुका हूं कि आत्म साक्षात्कार का प्रयत्न करने वाले दो प्रकार के पुरुष होते हैं। कुछ इसे ज्ञान योग द्वारा समझाने का प्रयत्न करते हैं तो कुछ भक्तिमय सेवा के द्वारा। तो यहाँ भगवान बता रहे हैं कि जो जो कार्य करते हैं, जो आत्म साक्षात्कार के मार्ग में मार्ग में अग्रसित होने का प्रयास कर रहे हैं, तो उसमें दो प्रकार के होते हैं। एक तो भक्ति में सेवा के द्वारा और एक जो है ज्ञान योग द्वारा भगवान को समझने का प्रयत्न करते हैं और कुछ भक्ति में सेवा द्वारा भगवान को प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं। और भगवान कहते हैं कि आगे, न कर्म नाम अनारंभाम नैष्कर्म्य पुरुषोष्णुते न च संन्यासनादेव सिद्धिम समधिगच्छति। न तो कर्म से विमुख होकर कोई कर्म फल से छुटकारा पा सकता है और न केवल संन्यास से सिद्धि प्राप्त की जा सकती है। तो भगवान यहाँ आगे बता रहे हैं कि जो कर्म फल है, जैसे आ, जैसा कि गीता में यहाँ बताया गया कि प्रत्येक आगे एक श्लोक में भगवान बता रहे हैं, नहीं कश्चित् क्षणमपि जातो तिष्ठत्य कर्मकृत कार्यते ही अवश्य कर्म सर्व प्रकृतिर्जय गुणे। क्षण भर के लिए भी व्यक्ति बिना कार्य किए नहीं रह सकता है। तो ये जो कर्म है, ये जो कार्य है, क्योंकि कर्म हमेशा व्यक्ति को क्रियाशील रहना है, आत्मा का स्वभाव है कि वो हमेशा क्रियाशील रहता है, आत्मा कभी शिथिल नहीं होता है। तो हमें किस प्रकार के कार्य को करें जिससे कि हमें जीवन में सर्वोच्च सिद्धि प्राप्त हो।
क्योंकि कर्म तो करना जीव का आत्मा का स्वभाव है, नहीं कश्चित क्षणमपि, एक क्षण के लिए भी जीव जो है, आत्मा जो है, जीवात्मा, वो कार्य किए बिना नहीं रह सकता है। तो यहाँ भगवान कह रहे हैं कि जो भी कार्य है वो एक कर्म फल को प्रकट करता है, कर्म फल को उसको सृजन करता है, और इस प्रकार कर्म और उसके कर्म फल जीव को निरंतर बांध कर रखते हैं। और इन कर्म फल से मुक्त होना, वह जो है वो इन कर्म फलों से मुक्त होना, उसके लिए हमें मनुष्य जन्म दिया गया है। और मनुष्य जन्म में ही जीव कर्म फलों को स्थापित करता है, कर्म फलों को ही प्राप्त करता है। जैसे जो दूसरे जीव हैं, जो जीव जो मनुष्य योनि में नहीं है, उनके कार्य में कोई कर्म फल नहीं प्रकट होता है, उनका कोई कार्य कर्म फल नहीं बनता है। जैसे बाघ है, वो हिरण को खाता है, तो जब बाघ हिरण को खाता है तो उसमें हिरण को मारने का उसे दोष नहीं लगता है, क्योंकि उसकी, उसका स्वभाव है, उसकी प्रकृति है। तो ये जो कर्म फल है यह मनुष्य को ही प्राप्त होता है, क्योंकि मनुष्य योनि में भगवान ने मनुष्य को विवेक दिया है, बुद्धि दी है, जिसका सदुपयोग, बुद्धि इसलिए दी है ताकि वो अपनी बुद्धि का सदुपयोग करके वह भगवान के शरणागत हो, शरणागति प्राप्त करे और इस प्रकार वो जीवन के जो कर्म का चक्र है उससे मुक्त होकर नित्य भगवान की शिक्षा में, सेवा में वो, भगवान की प्रेममयी सेवा में वो प्रवृत्त हो सके। तो भगवान यहाँ कह रहे हैं कि जो कर्म फल है, यह कर्म फल से कोई व्यक्ति कर्म से विमुख होकर, जैसे कई लोग मानते हैं कि कोई भी कार्य जो है वो कर्म फल को प्रकट करता है, इसलिए कार्य ही मत करो, तो ऐसा कोई कार्य से विमुख होकर, या कोई ये सोचता है कि जिनमें संन्यास ले लूंगा तो संन्यास लेने के बाद मुझे जो है वो कोई कर्म फल नहीं होगा, तो भगवान ये कह रहे हैं कि ना तो, ना तो कर्म से विमुख होकर कोई कर्म फल से छुटकारा पा सकता है, ना केवल संन्यास से सिद्धि प्राप्त की जा सकती है। तो Srimad Bhagwatam का यहाँ श्रील प्रभुपाद यहाँ दृष्टांत देते हैं और कहते हैं कि Srimad Bhagwatam में भी इसकी पुष्टि हुई है। त्यक्त्वा सुधर्म चर्मणाम मुजाम हरेर भजनानुकोत्थत्य पति पतो यदि यत्र क यत्र क्व वध वा भद्र भूय मनुष्यम की को की मनुष्य किम को वा, को वार्थ आप्त भाजताम स्वधर्मतः। तो यदि कोई krishna भावनामृत अंगीकार कर लेता है तो भले ही वह शास्त्रानुमोदित कर्म को ना करे अथवा ठीक से भक्ति ना करे, और चाहे वह पतित भी हो जाए तो भी इसमें उसकी हानि या बुराई नहीं होती है। किंतु यदि वह शास्त्रानुमोदित सारे कार्य करे और krishna भावना भावित न हो तो ये सारे कार्य उसके किस लाभ के हैं।
तो यहाँ Srimad Bhagwatam बता रहे हैं कि त्वक्त्वा सुधर्मम चरणाम भुजाम हरे। यदि कोई व्यक्ति ऐसा कोई कार्य करता है जो कि वो अपने स्वधर्म को त्याग देता है और लेकिन वो भगवान के शरणागत होता है, भगवान के चरण कमलों का आश्रय ग्रहण करता है, और वो हो सकता है कि वो शास्त्र के द्वारा जो चीजें बताई गई हैं, वेदों का जो विधि विधान है उसको बताया गया है, उसका भी ठीक से पालन नहीं कर रहा है, तो भगवान कह रहे हैं वह भी श्रेयस्कर है, वह भी अच्छा है। क्योंकि यदि कोई व्यक्ति जो है शास्त्र के नियमों का पालन करता है लेकिन krishna भावना भावित नहीं होता है, वह भगवान को शरणागत नहीं होता है, तो उसका क्या लाभ है। एक बार जब साउथ इंडिया में, दक्षिण भारत में जब श्रील प्रभुपाद अपने भक्तों को लेकर गए थे, तो आप जानते हैं कि जो दक्षिण भारत के जो ब्राह्मण हैं वो किस प्रकार से कितने यज्ञिक होते हैं, या वेदों के उच्चारण में, वैदिक मंत्रों के उच्चारण में या वैदिक सिद्धांतों का पालन करने में कितने वो दृढ़ होते हैं और कितने निपुण होते हैं। तो उन्होंने वो श्रील प्रभुपाद जी को आ, उनकी श्रील प्रभुपाद जी को कह रहे थे कि आपने इन म्लेच्छ और यवनों को कैसे ब्राह्मण का सूत्र दिया, गा, गा, गायत्री दी, कैसे यज्ञोपवीत दिया, ये तो ब्राह्मण बनने के लायक नहीं है, ऐसा वो कह रहे थे। और श्रील प्रभुपाद ने कहा कि क्यों क्यों ब्राह्मण बनने के लायक नहीं है? उन्होंने कहा कि इनको कुछ नहीं आता है, इनको संस्कार नहीं है, वैदिक संस्कार नहीं है, और यह जो है इनको कुछ भी नहीं आता है, इनको वेदों का पठन पाठन नहीं आता है, वेदों का पठन पाठन ठीक से नहीं करते हैं, एक भी श्लोक को ठीक से नहीं गा सकते हैं, इनमें कोई भी योग्यता नहीं है। तो बिना योग्यता के आपने कैसे इनको गायत्री मंत्र प्रदान किया? तो श्रील प्रभुपाद ने कहा कि ये बात ठीक है कि इन, इनको योग्यता नहीं है, ये ठीक से वे, वेदों का पालन नहीं कर रहे हैं, विधि विधानों का पालन नहीं कर रहे हैं, या इनको ठीक से उच्चारण जो है वैदिक मंत्रों का उच्चारण नहीं आता है, या ठीक से अनुष्ठान करना नहीं आता है, तो ये सब इनके अंदर अवगुण हैं, लेकिन इनके अंदर एक सबसे बड़ा गुण है। तो उन्होंने पूछा वो क्या गुण है? तो श्रील प्रभुपाद ने कहा कि ये भक्त जो हैं मुझको समर्पित हैं और मैं जो कुछ भी कहूं ये हमेशा करने के लिए तैयार रहते हैं। मैं जो कुछ भी कहूं हमेशा ही करने के लिए तैयार रहते हैं, और इस प्रकार से जो है ये ये उनका गुण है, ये उनका सद्गुण है। तो चूंकि भगवान जो श्रील प्रभुपाद जी के जो शिष्यगण थे वो पाश्चात्य संस्कृति में उनका जन्म हुआ था, वहां वो बड़े हुए थे, इसलिए उन्हें वैदिक संस्कारों का पालन करने का अभ्यास नहीं था। लेकिन वो श्रील प्रभुपाद जी से इतने प्रेम करते थे कि श्रील प्रभुपाद जी की प्रसन्नता के लिए वो कोई भी कार्य को, कठिन से कठिन कार्य को करने के लिए हमेशा तत्पर रहते थे। तो यह जो है शरणागति है, उन्होंने गुरु पादाश्रय ग्रहण किया था और यही यहाँ बता रहे हैं कि त्यक्त्वा सुधर्मम चरणाम मुजाम हरे। कोई व्यक्ति अपने सुधर्म को त्याग दे या शास्त्रों के नियमों का पालन नहीं कर सके, लेकिन यदि वो चरणाम मुजाम हरे, जो भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों का आश्रय लिया है, उसको आश्रय लेने का प्रयास कर रहा है, तो वह जो है वह श्रेष्ठ है। और उसके जब कोई व्यक्ति शास्त्रों का पालन करता है, स्वधर्म का पालन करता है, लेकिन भगवान को समर्पित नहीं है, तो उसका कोई लाभ नहीं है। तो यहाँ श्रील प्रभुपाद जी के जो भक्तगण थे, उन्होंने भगवान के शुद्ध भक्त श्रील प्रभुपाद जी के चरणों का आश्रय ग्रहण किया था। इसलिए श्रील प्रभुपाद श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि ये जो भक्तगण हैं, इन्होंने मेरी प्रसन्नता के लिए, मेरे कहे गए कोई भी कार्य को करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। हम देखते हैं श्रील प्रभुपाद जी के जो भक्तगण हैं, उन्होंने किस प्रकार से बड़े बड़े कार्यों को श्रील प्रभुपाद जी की प्रसन्नता के लिए उन्होंने किया। ऐसे कार्य जो बहुत ही चुनौतीपूर्ण थे, उन्होंने सब, उन सभी चीजों को किया जो आज हम, जिसको हम कल्पना नहीं कर सकते कैसे कार्य संभव हुआ, लेकिन उन्होंने श्रील प्रभुपाद जी की प्रसन्नता के लिए किया। जैसे आ, हम आ, सुनते हैं, हम पढ़ते हैं श्रील प्रभुपाद लीलामृत में और दूसरी पुस्तकों में भी भक्तगणों ने लिखा है कि किस प्रकार श्रील प्रभुपाद जी की इच्छा थी कि एक लंदन में हमारा मंदिर हो। और श्रील प्रभुपाद बताते हैं कि लंदन जो था उस समय कुछ वर्ष पूर्व जब ब्रिटिश का शासन था संसार में, तो कई देशों के ऊपर इस पृथ्वी के एक बड़े भूभाग के ऊपर अंग्रेजों का शासन था। और इस प्रकार श्रील प्रभुपाद जी की इच्छा थी कि लंदन में जो है वो, वो कृष्ण भक्ति का प्रचार हो, और उस कृष्ण भक्ति का प्रचार करने के लिए इच्छा श्रील प्रभुपाद जी के गुरुदेव श्री श्रीमद भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर महाराज की भी थी। तो भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने इंग्लैंड में, लंदन में प्रचार करने के लिए अपने जो स्टॉलवर्ट सन्यासी हैं उनको भेजा था। बड़े बड़े सन्यासियों को उनको भेजा था कि वो लंदन में जाकर प्रचार करें, लेकिन उनको कोई खास सफलता नहीं प्राप्त हुई और वो वापस आ गए। लेकिन अपने गुरुदेव की इस इच्छा को श्रील प्रभुपाद जी ने पूर्ण किया और उन्होंने अपने गृहस्थ भक्तों के माध्यम से इसको पूर्ण किया। उनके जो गृहस्थ भक्त थे वो उस कार्य को किए जो भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर के जो स्टॉलवर्ट सन्यासी थे वो भी उस कार्य को नहीं कर पाए, और जो श्रील प्रभुपाद जी के जो गृहस्थ भक्त हैं उनको, उन्होंने इस कार्य को किया। तो इससे यह पता चलता है कि जो वास्तव में सन्यासी कौन है। तो जो श्रील प्रभुपाद जी के जो शिष्य हैं, गण हैं, जिन्होंने लंदन जाकर, इंग्लैंड जाकर वहाँ hare krishna आंदोलन का शुरू आरंभ किया। वहाँ पर जाकर वो मंदिर का निर्माण किया, भक्त बनाए और श्रील प्रभुपाद जी को आमंत्रित किया। तो श्रील प्रभुपाद जी उनके कार्य से बहुत प्रसन्न हुए और वास्तव में वो सन्यासी हैं, क्योंकि उनका प्रत्येक जो विचार है, प्रत्येक कर्म है, वो श्रील प्रभुपाद जी की प्रसन्नता के लिए है। जब हम एक बार पुणे यात्रा अटेंड कर रहे थे तो उस पुणे यात्रा में जो तीनों भक्तगण हैं, इसमें मुकुंद महाराज नहीं थे और जो गुरुदास प्रभु और श्याम सुंदर प्रभु, मालती माता जी और यमुना माता जी वहाँ पर आई थी। जो आ, आ, तो उस पुणे यात्रा में महाराज ने कहा था कि हम पुणे यात्रा को श्रील प्रभुपाद की कथा के लिए इसको समर्पित है और सुबह से शाम तक श्रील प्रभुपाद जी की कथा होती थी। तो <clears throat> कथा जो विशेषकर श्याम सुंदर प्रभु और जो श्रील प्रभुपाद के दूसरे भक्तगण हैं, वो जब इस कथा को वो कर रहे थे तो उनसे प्रश्न पूछा गया कि आपको क्या प्रेरणा थी, आ, कैसे इतने बड़े कार्य को आप कर पाए, कैसे इसको संभव कर पाए? तो उस समय गुरुदास प्रभु ने उत्तर दिया कि हमारे मन में सिर्फ एक ही विचार रहता था कि श्रील प्रभुपाद जी कैसे प्रसन्न होंगे, हम किस कार्य को करें जिससे कि श्रील प्रभुपाद प्रसन्न होंगे। और इस प्रकार वो एक एकत्रित होते थे और योजना बनाते थे और इस प्रकार श्रील प्रभुपाद जी की प्रसन्नता के लिए वो निरंतर कार्य करते थे। और यदि कोई आ, जब इस प्रचार कार्य का समाचार श्रील प्रभुपाद जी के पास मिलता था, या जब श्रील प्रभुपाद जी से वो मिले और जब उन्होंने श्रील प्रभुपाद जी ने देखा कि जो भक्तगण हैं उन्होंने कितना परिश्रम किया है इस आंदोलन को यहाँ स्थापित करने के लिए, तो श्रील प्रभुपाद जी आ, उस परिश्रम को देखकर, उस प्रयास को देखकर, उनकी भक्ति को देखकर वो बहुत प्रसन्न होते थे। और वो बताते थे कि जब श्रील प्रभुपाद प्रसन्न होते थे तो श्रील प्रभुपाद एक बड़ा सा स्माइल देते थे। तो वो गुरुदास प्रभु बताते थे कि हम श्रील प्रभुपाद जी के उस स्माइल को देखने के लिए हम ऐसा कार्य करते हैं जिससे कि स्वामी जी जो हैं वो आ, वो आ, मुस्कुराएं, वो स्माइल दें, वही उनके लिए प्रेरणा का स्रोत था। तो इस प्रकार वो वास्तव में सन्यासी थे, क्योंकि आ, उन्होंने अपने कार्य से कर्मणा मनसा वाचा उन्होंने श्रील प्रभुपाद जी को को समर्पित थे और उनकी इच्छा के लिए, उनकी इच्छा के अनुरूप वो कार्य कर रहे थे। जैसे कि यहाँ बता रहे हैं कि बताया जा रहा है कि अन्याभिलाषिता शून्यम, उनको और कोई अभिलाषा नहीं थी और इस प्रकार वो उत्तम भक्ति के स्तर पर स्थापित थे, क्योंकि उनका एकमात्र कार्य श्रील प्रभुपाद जी की प्रसन्नता थी। तो श्रील प्रभुपाद आगे भगवान भगवान श्री कृष्ण भगवत गीता में आगे अर्जुन को बता रहे हैं कि कर्मेन्द्रियाणि संयम्य यास्ते मनसा स्मरन् इंद्रियार्थी इंद्रियार्थे मूढ़ात्मा मिथ्याचार स उच्यते। जो कर्मेंद्रियों को वश में तो करता है, किंतु जिसका मन इंद्रिय विषयों का चिंतन करता रहता है, वह निश्चित रूप से स्वयं को धोखा देता है और वो मिथ्याचारी कहलाता है। तो हमें जो है आ, अपनी इंद्रियों को वश में करना है, लेकिन अपने मन से भी इंद्रिय विषयों के चिंतन को परिवर्तित करना है। और यह चिंतन जो है वो krishna भावना से ही मिट सकता है। जब हम हमारे मन में जो हम बाह्य रूप से हम इंद्रियों को इंद्रिय विषय में नहीं लगाते हैं, लेकिन हमारा मन जो है वो इंद्रियों विषयों का चिंतन करता रहता है, तो अब हम जब उसे krishna भावना में लगाते हैं, krishna भावना का चिंतन करते हैं, krishna को प्रसन्न करने का इस प्रकार से अपने मन से जब आ, मन में इस प्रकार के इच्छाओं को उत्पन्न करते हैं कि हम कैसे भक्तों का सेवा कर सकें, कैसे हम भगवान को प्रसन्न कर सकें, तो वह भक्ति है। यदि हम इंद्रियों को निग्रह करके और यदि हम इंद्रिय विषयों का चिंतन करते रहेंगे तो भगवान कहते हैं कि वो मिथ्याचारी है। और यस्त्वेन्द्रियाणि मनसा नियम्यार्भर्ते रुजना कर्मेंद्रिय कर्मयोग असक्तः स विशिष्यते। दूसरी ओर यदि कोई निष्ठावान व्यक्ति अपने मन के द्वारा कर्मेंद्रियों को वश में करने का प्रयत्न करता है और बिना किसी आसक्ति के कर्म योग krishna भावनामृत में प्रारंभ करता है, तो वह अति उत्कृष्ट है। तो यहाँ भगवान, जैसा कि हमने कहा था कि हम इस प्रसंग में बता रहे थे कि भगवान उस कर्म योग को भगवान बढ़ावा दे रहे हैं कि कि जब हम यहाँ कह रहे हैं कोई निष्ठावान व्यक्ति अपने मन के द्वारा कर्मेंद्रियों को वश में करने का प्रयास करता है और बिना आसक्ति के कर्म योग करता है, krishna भावना भावित कर्म को करना प्रारंभ करता है, तो भगवान कहते हैं कि सविशिष्यते, यह जो है वह श्रेष्ठ है, वह अति उत्तम है, अति श्रेष्ठ है। तो भगवान जो है इनमें यहाँ बता रहे हैं कि हमें krishna भावना भावित कर्म करना चाहिए और सकाम कर्मों को त्याग कर हमें कर्मयोग करना चाहिए और इस प्रकार हम कर्मयोग करके धीरे धीरे अपने मन इंद्रियों को मन में उनको वश में कर सकेंगे और मन को वश में कर सकेंगे और कर्म योग में हम स्थित हो सकेंगे, हम भगवान को प्रसन्न करने का प्रयास जो है वह आरंभ कर सकेंगे। तो आगे भगवान बताते हैं, नियतम कुरु कर्म त्वं कर्म जायो हि कर्मणः शरीर यात्रापि चये चते न प्रसिद्धेद कर्मणः। अपना नियत कर्म करो, क्योंकि कर्म ना करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है। कर्म के बिना तो शरीर निर्वाह भी नहीं हो सकता है। तो कर्म तो हमें करना है। तो भगवान इस बात को कह रहे हैं कि यदि कोई व्यक्ति गृहस्थ है और वो कर्म कर रहा है और भगवान की प्रसन्नता के लिए कर्म कर रहा है, अपनी इंद्रियों को वश में करने का प्रयास कर रहा है, भगवान को प्रसन्न करने का प्रयास कर रहा है, तो वो श्रेष्ठ है। और यदि कोई व्यक्ति सन्यासी है और वो कर्म करने में वो विश्वास नहीं रखता है, तो गृहस्थ जो है वो सन्यासी की अपेक्षा श्रेष्ठ है, क्योंकि वो भगवान को करने का, प्रसन्न करने का प्रयास कर रहा है। तो भगवान कह रहे हैं कि कर्म के बिना तो शरीर का भी निर्वाह संभव नहीं है, इसलिए हमें कर्म ना करने के अपेक्षा नियत कर्मों को करने का यहाँ भगवान शिक्षा दे रहे हैं। तो जो नियत कर्म है, यह भक्ति, एक भक्त के लिए, साधक भक्त के लिए उसका जो नियत कर्म है वो उसकी साधना है। तो हमें नियत कर्म को करना कर्म को त्यागने की अपेक्षा वो श्रेष्ठ है। और आगे भगवान कहते हैं कि यज्ञथा यज्ञार्थार्थ कर्मणोऽन्यत्र लोकोऽयं कर्म बंधन तदर्थम कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचर। श्री विष्णु के लिए यज्ञ रूप में कर्म करना चाहिए, अन्यथा कर्म के द्वारा इस भौतिक जगत में बंधन उत्पन्न होता है। अतः हे कुंती पुत्र, उसकी प्रसन्नता के लिए अपने नियत कर्मों को करो, इस तरह तुम बंधन से सदा मुक्त रहोगे। तो भगवान यहाँ बता रहे हैं कि हमें जो हम कर्म करते हैं उसे यज्ञथार्थ कर्मणोन्यत्र, हमें वो कर्म को यज्ञ के भांति कर्म करना चाहिए, यज्ञ के लिए कर्म करना चाहिए। यदि हम अन्यत्र लोकोयम कर्म बंधना, यदि हम उस प्रकार से नहीं करेंगे, अन्यत्र लोकोयम कर्म बंधना, अन्यथा क्या होगा, जो हम कर्म करेंगे वह हमें कर्म बंधन को उत्पन्न करेगा। तो यह जो सकाम कर्म है, सकाम कर्म में व्यक्ति जो भी कि देवी देवताओं के पास जाता है, लेकिन वो कर्म बंधन से कभी मुक्त नहीं होता, इसलिए कर्म बंधन उसको बांधते हैं। लोकोयम कर्म बंधन, कर्म बंधन, सकाम कर्म जो है कर्म को बंधनों से जीव को बांध रहे हैं। लेकिन जैसे ही व्यक्ति कर्म योग ज्ञान योग करता है तो वो धीरे धीरे बंधन से मुक्त होने लगता है, क्योंकि उसके कार्य भगवान को समर्पित होते हैं। और धीरे धीरे जब वो भगवान को पूर्ण रूपेण समर्पित होता है, भगवान ये नहीं चाहते कि भक्त जो है वह कर्म योग या ज्ञान योग के स्तर पर आ, रहे। भगवान चाहते हैं कि भक्त जो है वह शुद्ध भक्ति के स्तर पर स्थित हो जाए। जैसे यहाँ Srimad Bhagavatam में यहाँ उदाहरण दिया गया है कि जो मैत्रेय ऋषि हैं वो ज्ञान योग के स्तर पर आश्रित स्थित स्थित हैं। वो महान जो हैं, यहाँ बताया गया कि वो एक महान ऋषि हैं और एक बहुत विद्वान और दार्शनिक व्यक्ति हैं, लेकिन वो भगवान के शुद्ध भक्त नहीं है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि मैत्रेय ऋषि का जो स्तर है एक महान ऋषि के रूप में है, विद्वान के रूप में है, लेकिन वो ज्ञान योग के स्तर पर स्थित हैं, भगवान के अभी शुद्ध भक्ति के स्तर पर नहीं है। लेकिन जैसे ही वो भगवान से वार्तालाप को सुनेंगे तो भगवान के प्रति उनका आकर्षण उत्पन्न होगा, जब भगवान और उद्धव का संवाद होता है। और इस प्रकार वो भगवान के संवाद को सुनकर उद्धव भी विदुर को मैत्रेय ऋषि के पास भेजते हैं ताकि वो उनको उनके प्रश्नों का उत्तर मिल सके।
तो यह जो प्रक्रिया है सकाम कर्म से उससे ऊपर उठकर कर्म योग, ज्ञान और भक्ति योग, तो यह जो है यह ग्रेजुअल प्यूरिफिकेशन है। जैसे धीरे धीरे व्यक्ति को शुद्ध करने के लिए दिया गया है। जैसे सकाम कर्म है तो जो व्यक्ति देवी देवताओं की उपासना करता है उसमें भी कुछ शुद्धिकरण होता है, क्योंकि कुछ नियम उसमें भी हैं, कुछ नियम का वो आ, पालन करता है। जैसे यज्ञ करता है तो यज्ञ करने के लिए स्वयं को स्वच्छ रखता है, वैदिक मंत्रों का उच्चारण करता है, तो जो भी उसका मन जो है रजोगुण तमोगुण से उसकी प्रवृत्ति भरी हुई है, लेकिन जब हम वो यज्ञ अनुष्ठान को करता है अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए तो उसमें कुछ सत्वगुण प्रवाहित होते हैं और धीरे धीरे वो सत्वगुण में स्थित होता है। और जब व्यक्ति सत्वगुण में स्थित होता है तो वो उसका उसको उसके ज्ञान के जो द्वार हैं वो खुलते हैं और वो भगवान के ज्ञान को वो समझ सकता है। उसमें सोचने विचारने की क्षमता जो है वो बढ़ जाती है क्योंकि वो सत्वगुण में स्थित होता है। तो <clears throat> जो मनुष्य का जो मनुष्य जन्म दिया गया है वह इसलिए दिया गया क्योंकि अथातो ब्रह्म जिज्ञासा, मनुष्य जन्म में व्यक्ति को आ, हमें यह <clears throat> ब्रह्म जिज्ञासा करने के लिए मनुष्य जन्म दिया गया है। लेकिन जब उसकी प्रवृत्तियां इंद्रिय तृप्ति से इतनी आच्छादित रहती हैं तो वो ब्रह्म जिज्ञासा नहीं कर पाता है। लेकिन जब वो अपनी इंद्रियों को तृप्त करने के लिए क्रमशः देवी देवताओं की भी उपासना करता है तो धीरे धीरे उसके अंदर सत्वगुण प्रवाहित होते हैं और सत्वगुण के स्तर पर वो ज्ञान को पाने के लिए आ, उसकी स्थिति बन जाती है और धीरे धीरे सत्वगुण में स्थित होकर वो जीवन के मूलभूत समस्याओं को समझ पाता है और उसको हल करने का, निराकरण करने का प्रयास करता है। और इस प्रकार धीरे धीरे उसे उस स्तर पर यदि वो उसे कोई स्वीकृति प्राप्त होती है, जैसे वो कोई व्यक्ति किसी को आ, किसी भक्त की सेवा करता है, भक्त को घर में आमंत्रित करता है और इस प्रकार उसे कुछ स्वीकृति प्राप्त होती है। जैसे हम पुस्तक वितरण में जाते हैं, विशेषकर गुजरात और सौराष्ट्र में, तो वहाँ जो लोग हैं वो काफ़ी जो है श्रद्धावान हैं और जब हम वहाँ जाते हैं तो कई लोग ऐसे होते हैं, ज़्यादातर ऐसे लोग होते हैं जो भक्तों को देखकर, साधु को देखकर आ, वो प्रसन्न होते हैं और वो साधु को आमंत्रित करते हैं। वो पुस्तक लें चाहे नहीं लें, यदि पुस्तक नहीं भी लेंगे तो कहते हैं कि महाराज कुछ चाय पानी ऐसा पूछते हैं। कम से कम वो भक्त को सेवा के लिए कुछ पूछ तो रहे। तो कभी कभी भक्त जो है उनको स्वीकृति देने के लिए जब वो कहते हैं कि नहीं महाराज आप कुछ तो लीजिए, तो जो भक्तगण होते हैं, एक बार मैं राम स्वरूप प्रभु एक ब्रह्मचारी है उनके साथ गया था एक व्यक्ति के यहाँ पर, तो वो व्यक्ति जो था वो कारपेंटर था उसका एक गांव में, और वो वहाँ पर हमको बिठाया, पुस्तक नहीं लिया लेकिन कहा कि महाराज आप बैठिए, आप दो मिनट आप यहाँ बैठिए, ऐसा करके। और उन्होंने कहा कि मैं क्या सेवा करूँ, तो रामस्वरूप ने कहा कि हम तो ऐसा है कुछ नहीं लेते हैं, चाय और ये सब जो उनको जो शिष्टाचार है उनके हिसाब से उन्होंने पूछा। तो रामस्वरूप ने कहा कि नहीं, हम ही तो नहीं ग्रहण करते हैं, आप ऐसा कीजिए हमें नींबू पानी बना दीजिए। तो बहुत प्रसन्न हुआ, उनके जो घर था घर में उनकी जो पत्नी थी तुरंत उन्होंने नींबू पानी बनाया, भक्तों को दिया। तो यह जो है सुकृति है, उसको भक्त को प्रसन्न करने की, कुछ सेवा करने की इच्छा उसके हृदय में प्रकट हुई है भगवान के भक्तों को देखकर, और वो भगवान के भक्त जो हैं वो कृपा करके उसको आ, उसकी इच्छा को पूर्ण करते हैं। तो इस प्रकार से उसे सुकृति प्राप्त होती है, और उसी सुकृति से जो है आ, वह जो है आ, आ, कभी कोई पुस्तक लेता है, भक्तों की कोई सेवा करता है, कुछ डोनेशन देता है। और वो जो व्यक्ति था पुस्तक नहीं लिया लेकिन डोनेशन दिया, नींबू पानी भी दिया भक्तों को, तीन चार भक्त थे और सबको उन्होंने डोनेशन में दिया कि महाराज आप रखिए, पुस्तक नहीं मैं पढ़ पाऊंगा, आप ये मेरे तरफ से मंदिर के लिए आप डोनेशन रख लीजिए। तो यह जो है सुकृति है, यह सुकृति सकाम कर्म से जीव को ऊपर लेकर जाती है और इस सुकृति के द्वारा जीव को भक्ति प्राप्त होती है। और धीरे धीरे व्यक्ति जो भक्त जो है कर्म योग, ज्ञान योग और ध्यान योग और इस प्रकार जो जो है वो अंततः शुद्ध होकर वो भक्ति, शुद्ध भक्ति के स्तर पर स्थित हो जाता है। और भगवान की इच्छा है, भगवान चाहते हैं कि प्रत्येक भक्त जो है भगवान की शुद्ध भक्ति को करे, क्योंकि शुद्ध भक्ति ही भगवान को आकर्षित करती है, एकमात्र शुद्ध भक्ति भगवान को आकर्षित करती है, और जो मिश्रित भक्ति है वो भगवान को आकर्षित नहीं करती है। इसलिए भगवान कहते हैं कि सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणं व्रज अहं त्वं सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। भगवान कह रहे हैं कि सभी धर्मों का परित्याग कर दो और मेरे शरण को ग्रहण करो। यह जो है शुद्ध भक्ति की स्थिति है कि जहां पर हम आ, कोई भी कार्य को स्वयं की संतुष्टि के लिए नहीं करते हैं, अपितु भगवान की प्रसन्नता के लिए करते हैं। तो यह जो है आ, इस प्रकार का जो ये जो कार्य है सकाम कर्म से कर्म योग, ज्ञान योग, ध्यान योग, भक्ति योग, इस प्रकार से भक्ति योग में स्थित होना, यह कार्य जो है यह हमारे जो चिंतन है उसके ऊपर निर्भर करता है, हमारी चेतना के ऊपर वो निर्भर करता है। जैसे अभी मंदिर में Srimad Bhagavatam का पहला स्कंध का पहला अध्याय का पहला स्कंध का जो है पहला श्लोक चल रहा है और कई दिनों से उसके ऊपर भक्तगण Srimad Bhagavatam क्लास दे रहे हैं। तो कल के क्लास में जो बताया गया था उसमें व्यासदेव कहते हैं कि सत्यम परम धीमहि, जो परम सत्य है, परम सत्य कौन है? भगवान श्री कृष्ण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। तो जो भगवान श्री कृष्ण है, जो परम सत्य है, और ये जो आ, ब्रह्म गायत्री है, जिसको कि यह गायत्री मंत्र को प्रस्तुत कर रहे हैं पहले श्लोक में, और भगवान को krishna जो है किस प्रकार से परम सत्य है उसको स्थापित कर रहे हैं। और व्यासदेव कह रहे हैं कि मैं उनका चिंतन करता हूँ, मेरा चिंतन जो है वह सत्यम परम धीमहि, krishna परम सत्य है और धीमहि मैं उनका ध्यान करता हूँ, मैं उनका चिंतन करता हूँ। तो ये जो धीमहि है, हम किस चीजों का चिंतन करते हैं इसके इसके ऊपर ही हमारी चेतना आधारित रहती है। तो यदि हम कर्म फल का चिंतन करते हैं कि मैं ये कार्य करूंगा, इससे ये होगा, इसको मैं ग्रहण कर, इससे मैं सुखी हो जाऊंगा, इस कार्य को करके मैं इतना कमाऊंगा, इतना पैसा कमाऊंगा, इतना घर बनाऊंगा और इस प्रकार से मैं सुखी हो जाऊंगा, तो यह जो है, यह जो है सकाम कर्म है। और जो है इस सकाम कर्म को इस प्रकार की चेतना जो है, इसकी चेतना करने के लिए सोमवार को ये करते हैं, मंगलवार को ये करते हैं, बुधवार को ये करते हैं, ऐसे जो लोग करते हैं। और यदि हम जैसे हमारे अंदर कुछ इंद्रिय भावना है, इंद्रिय तृप्ति की भावना है, लेकिन हम भक्ति के को अभ्यास करके जानते हैं कि नहीं ये भावना ठीक नहीं, इसको हम भगवान को पहले अर्पण करना है। जैसे हम कुछ बिजनेस करते हैं या पैसा जो कमाते हैं या कुछ हम बनाते हैं, उसको भगवान को अर्पण करते हैं। जैसे हमें खाने की तो इच्छा है लेकिन अपने मन को रोकते हैं, अपने जो मन की प्रवृत्ति है उसको रोकते हैं, नहीं ये krishna के लिए बन रहा है, krishna को अर्पण होना है। तो यह जो चेतना है, हम किस प्रकार का चिंतन करते हैं वो हमारी चेतना को निर्धारित करता है, हमारे भक्ति के स्थिति को निर्धारित करता है। तो हमें इस बात का विचार करना चाहिए कि हमारा मन जो है किन चीजों में, किन चीजों को का अभिलाषी है, हमारा मन जो है, हमारा हृदय जो है किन वस्तुओं का अभिलाषी है, क्या वो शुद्ध भक्ति का अभिलाषी है या वो इंद्रिय तृप्ति का अभिलाषी है। तो जिस प्रकार से हमारा चिंतन होता है धीमे ही, जिस प्रकार से हम निरंतर ध्यान करते हैं, उसी प्रकार का जो है चेतना हम विकसित करते हैं और यही उसी चेतना को लेकर हम दूसरे जन्म में भी जाते हैं। जैसे भगवान कहते हैं अंत काले च मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम यह प्रयाति समद्भावम याति नास्ति यत्र संशय यम यम वापि स्मरण भावम त्यजंतन्ति कलेवरम तम तमेवेति कौन्तेय सदा तद भाव भावितः। तो यहाँ श्रील व्यासदेव कह रहे हैं कि सत्यम परम धीमहि, जो भगवान श्री वासुदेव जो परम सत्य है, मैं उनका ध्यान करता हूँ। तो हमें भी Srimad Bhagavatam भगवद गीता के माध्यम से इस ज्ञान को, श्रील प्रभुपाद जी के तात्पर्य के इस माध्यम से इस ज्ञान को हमें सीखना है, शिक्षा को ग्रहण करना है। और हमें किस प्रकार से आचार्य शिक्षा दे रहे हैं और कि हम किस प्रकार जो है एक साधक भक्त जो है धीरे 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 शुद्ध होकर अपनी इच्छाओं को परिवर्तित करके, अपनी इच्छाओं को शुद्ध करके वो किस प्रकार शुद्ध भक्ति के स्तर पर स्थापित हो सके, यह जो है हमारे जीवन का लक्ष्य है। और इसके लिए हमें निरंतर विचार करना चाहिए कि हमारा मन किन चीज़ों में लगा हुआ है और किस प्रकार हमें अपने मन की प्रवृत्ति को, अपने हृदय इच्छाओं की प्रवृत्ति को हमें बदलना है और krishna भावना भावित होने का अभ्यास करना है, प्रयत्न करना है। यहाँ मैं विराम देता हूँ।